नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg saptahikRashifal। इस सप्ताह अगर हम ग्रहों की चाल की बात करें तो चंद्रमा सप्ताह की शुरुआत में कर्क राशि में, इसके बाद वो सिंह, कन्या और फिर तुला राशि में गोचर करेंगे। पूरे सप्ताह सूर्य कर्क राशि में रहेंगे, मंगल गुरु वृषभ राशि में रहेंगे, शुक्र सिंह राशि में रहेंगे और वक्री शनि कुंभ राशि में रहेंगे। वक्री राहु मीन राशि में गोचर करेंगे। शुरुआत में बुध सिंह राशि में रहेंगे और यहाँ पर वक्री हो जाएंगे। 8 अगस्त को भद्रा शुरू होगी। तो इन तमाम ग्रह की चाल के अनुसार ये सप्ताह क्या कुछ बड़ा बदलाव लाएगा, क्योंकि अगर हम ज्योतिष की माने तो बुध शुक्र के सिंह राशि में रहने से राजयोग पूरे सप्ताह बलशाली रहेगा और ज्योतिष के अनुसार लक्ष्मी नारायण राजयोग धन संपत्ति समृद्धि दिलाने वाला होता है। इसी के साथ गुरु और चंद्रमा का चतुर्थ दशम योग भी बन रहा है, तो ग्रहों के ऐसे शुभ योग से आपके ऊपर प्रभाव। कर्क राशि, ये सप्ताह आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आप जो भी प्रयास करेंगे सारे महत्वपूर्ण कार्य सप्ताह के मध्य में बन जाएंगे। करियर के मामलों में, धन के मामलों में अच्छा है। कोई नई योजना बना रहे हैं, नई प्लानिंग कर रहे हैं, नए काम की शुरुआत करने जा रहे हैं तो अच्छा है। और लंबी यात्रा से थोड़ा बचिएगा सप्ताह के अंत में। सर्दी जुकाम को लेकर थोड़ा सावधान रहें और खान पान का भी ख्याल रखिएगा। वैसे तो शनि मंत्र का अगर पूरे सप्ताह आप जप कर सकें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। वहीं दूसरी ओर जो लोग स्पोर्ट्स से जुड़े हैं उनको रोजगार मिलेगी। जो व्यापारी भाई हैं सामान्य से कहीं बेहतर है, अच्छे सौदे हाथ लगेंगे। पार्टनर के साथ थोड़ा बहुत अनबन हो सकता है। जो युवा वर्ग है थोड़ा सा मानसिक कष्ट दिखता है। जो विद्यार्थी हैं किसी भी तरह का लापरवाही ना करें और पढ़ाई को लेकर थोड़ा सचेत रहें। पुराने पारिवारिक जो विवाद हैं वो समाप्त होंगे। वैसे तो जैसे मौसम चेंज हो रहा है तो अपना ख्याल रखिएगा। जो गर्भवती महिलाएं हैं ना वो खासकर अपना ध्यान रखेंगी तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, उनको खासकर अपना ख्याल रखना चाहिए। वहीं बिना झंझट, कुछ झंझट हैं लेकिन बिना झंझट आराम भी कर पाएंगे, पर आप अपने प्रभाव को कम ना होने दें और शॉर्टकट की रास्ता ना अपनाकर सुरक्षित रास्ता अपनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। यानी शॉर्टकट से बचिएगा, आपके लिए ये बिल्कुल भी सही नहीं रहेगा। तो हिम्मत नहीं हारना है, आगे बढ़ना है, घबराइएगा मत छोटी मोटी दिक्कतों से, क्योंकि मंजिल तो प्राप्त होगा इस सप्ताह। और आप कोई कोई मित्र आपकी लाइफ की मुश्किलों से बाहर निकलने में आपकी मदद करेगा। करियर कारोबार के मामलों में भी अच्छा है, थोड़ा प्रयास कीजिए तो सप्ताह के उत्तरार्ध में थोड़ी सी मानसिक थकावट है, लेकिन कोई धार्मिक स्थान पर जा सकते हैं और स्वजनों के साथ किसी तरह का कोई गलतफहमी है उसको दूर करने का प्रयास करें तो वो दूर हो जाएगा। प्रेम संबंध में थोड़ा सावधानी से आगे बढ़िएगा तो ज़्यादा अच्छा है। और जो विद्यार्थी हैं पढ़ाई लिखाई पे खूब मेहनत कीजिए, मेहनत से सफलता है। पिता या पिता तुल्य व्यक्ति का आशीर्वाद आप पर बरसेगा। हम आपसे विदा लेते हैं, धन्यवाद, फिर मिलेंगे। प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब करें।